राज के महाविद्दालि भहरोड के इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है विकॉम पार्ट थर्ड के पर्थम परशन पर्थर ये फ्रम के ग्रामन विकास और सहर कारिता में आज हम पढ़ेंगे ग्रामन विकास विवरचना और इसमें ग्रामन विकास के जो जवलन्त मुद्दे हैं उन पर चर्चा करेंगे तो जो वर्तवान में बड़ा मुद्दा है जिसका कोई हल नहीं है वह सूखा ड्राउट जब किसी छेत्र में वर्षा बिल्कुल ने हो अथ्वा ओसस से भी कम हो तो उसे सूखे की संग्या दी जाती है सूखे के कारण पीने के पानी की कमी हो जाती है पसलें नहीं बोई जा सकती है और जिन इस्तानों पे बहेंकर सुका पड़ता है वहाँ से जन्धन पलाइन कर जाता है पसुव उगों के साथ जो जनता है वह पानी वाले जिगभे सली जाती है हम देश्टी बात करें तो जो राज्ये हैं कुछ जिन में बारबार सुका परता रहता है उनमें राजस्तान, गुजरात, उडिशा, मद्धेपरदेश, जहारकंड, सतिसगड, अंदरपरदेश, तध़ता मिलनाडू है और इनी राज्यों के कुछ जिले हैं जिन में भी हमेशा सुका परता रहता है उनमें सामिल हैं बाडवेर, जेशलमेर, विकानेर, जोधपूर, कालाहनी, पलामू, वस्तर, चत्रा, लोहर दगगा ये जिले हैं इनमें बार-बार अकाल परता रहता है अब हम देखेंगे सुके की प्रिवाशा सुके की प्रिवाशा है उसको तीन तरह से प्रिवाशा दी गई है पहली प्रिवाशा है वो भारतिय मोसम विज्ञान संस्तान इंडियन मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट आई-मडी में दी है और इसके द्वार अधिक की प्रिवाशा सुके की मोसम विज्ञान समंदी प्रिवाशा कहलाती है प्रिवाशा इस प्रकार है यदि किसी मोसम विज्ञान उप्खंड में दिरकालिन ओसर से 25% या इसे अधिक मातरा में वर्सा की कमी रहती है तो इसे मोस में सुखा का जाता है और यदि वर्षा की कमी 50% से अधिक रहती है तो इसे बहेंकर सुखे की स्रेणे में रखा जाता है तो यहनि किशी उखंड मोस में ज्यान का दूखंड है उसमें लंबे समय तक यदि जो वर्षा का ओशत है उससससे बहनों वर्षां की कमी ओससससे एंकर शुका करेंगे जो दूसरी परिवाशा है उसके ऋपर दूसरी है जल विज्ञान समनदी सूका हाइडरोलोजिकल ड्राउट यह वह स्तिति होती है जब लंभी अवदी के मोस मी सुख्य की कारण सता ही जल समावत हो जाता है और भूमिगत जल के इस तरह में भी कमी आ ज pourrait वर्माण सकता हो के लिए पानी की वह सुख्य की प्रिवासा प्रिवासा जाए इसंें बरश लंबे समयं तक नहीं होती है monopol तो उसी की उजय से जो जल्विज्ञान समन्दी सुका उत्वन होजा है क्योंकि बारिस नहीं होने चे जल स्रोतों का जल सूख जाता है और जो भूमी का जल है वह भी नीचे चला जाता है अब हम तीजरी जो प्रिवासा उसके उपर फोकस करते हैं जिसको कर्शी समन्दी सुका का गया है बहेंकर मोश्मी सुक्य के कारण लगातार चार सप्ता की यहुदी जिसमें द्रेकालिन वर्षा के वर्षत का 50% से अधिक मात्रा में वर्षा की कमी रहती है अध्वा खरीब के मोश्म मद्ध मई से मद्ध एक्टूमबर तक में साप्ता ही वर्षा जो है पांस से इंटिमिट्रियां इससे भी कम रहती है और वर्ष के से दिनों में यह दिया इस्तिती लगातार चार सप्ता तक रहती है तुझे कर्शी सुका कहा जाता अब हम बात करेंगे कि जो सुका है वो कौन गोशित करता है तो सुके की गोशन जिला इस तर पर जिला क्लेक्टर के द्वारा की जाती है और जिला क्लेक्टर गिर्दावरी रिपोर्ट मांगता है गिर्दावर से और यदि रिपोर्ट में 50% से अधिक पसले सुक जा रहे के काराणनाश्ट होती है तो सुके की कोशना की जाती है जिले में और यही के रिपोर्ट जो शुके की थो राज़त द्वार को अगली कार्यमें के लिए सोब दी जाती है अब बात करेंगे कि सूका की गोशना जब जिला क्लेक्टर के द्वारा कर दी जाती है तो उसका क्या प्रभाव होता है तो जो सबसे पहला कतम उठाया जाता है वो किसानों को सहता प्रदान करने से समध्य है और जो उसको प्राकृतिक आपडा में साहिल किया गया it out प्राकरत आप्दा माना गया है तो सरकार जो है वो इस सुखे से निपटने के लिए आपदाराहत कोष्ट चलाती है तो जो पहला सचासर कि प्रसासन राच यह सरकार के दोरा किया जाता है प्रंदु इस कोष्ट में जो राच्शी जमाव होती उसका पीछोतर प्रति आंसदान केंदर सरकार के दिया दिया जाता है और जो एक और आकस्मिक फंड बनाए गया है राष्टि आप्दा आकस्मिक निदी बनाए गया है जिसका भी मुद्धे से सुके से प्रवायुते उपाय करना है तो यह केंदरी कोस होता है जिसमें राज्य सरकारों को राची 13 सरकार के दूरा उपलबँ सकते हैं अब हम देखेंगे कि सूख्य के जब नहीं किये पहला तो यह होता है कि जो सूखा प्रभाविश्चेतर उसमें राजसुव की वसुली गाओ पॉस्टपॉर्ण कर दिया जाता है कोई वसुली राजसुव की नहीं की जाती है और जो दूसरा उपाई हुए है रहेनों पर ब्याज की माप्रिक कर दी जाती है जनता ने जो भी णार का जो लिए रखाए उसके उपर ब्याज कि वसूली नहीं करें और जो अगली एक योजना जो चला जाती है वह काम के वदले अनाज योजना रहतकारी चलाकर जनता को मजदूरी के वदले पहलते आनाज उत्वन्द है आनाज उत्वन देट इतंड और एक अन्नी उपाइब करते इसारकार जिसको vermag रजा जोग्यास के जूद्धाओं की चाहिए निलगास तो सब्सक्राइब 1088 God जो पट्टरवी सीनेश्ट नत्यों को तुद्ध पशुदलगों के जाने नहीं भ सुख जाता है उसके लिए भी सरकार साहिता देती है बस्वाल्गों को और रिणों पर वसुली पर रोक लगा देती है जो लोन जन्ताने ले रखे हैं उनकी वसुली के भी उपर भी रोक लगा दी जाती है और इसके लावा पैई-जल चारे और खाद्यान की आपूर्थी का काम भी सरकार की द्वारा किया जाता है कि जिसे की जंदा को रहत मिल सके अब हम चर्चाग रहेंगे कि जो सुका है वो बार-बार क्यूं पड़ता है तो इसका सबसी बड़ी बजाय है वनों की अंदादूंद कटाई किसी भी देश में अच्छे मोसम के लिए अच्छे प्रियावरण के लिए 33% भूबाग पर जंगल का होना आवशक है परंतु बढ़ती हुई आवादी के कारण उनकी आवाज की समझ्यों को हल करने के लिए जंगलों को खतम किया जाता है और दोग दोग विमार इस्तावित के जाते हैं तो इसकी वज दोगबे मैं में यह परियाथ मात्रम नहीं होने से जो वरस बारीस होती है उसका पानी बैके नदियों में चला जाता है ब्रस दर्ति के सथय पर दूपर नहीं उड़ता है तो यह भी एक करन है अगला है सीचाई के साथनों का भाव है तो स Corona के भाव में भी सूख्य का सामन करना पड़ता है तो उसकी वज़े से भी सूखे के सामना नहीं किया जा सकता और जो अगला बिंदु है विधूति करन का भाव लेकॉप कि अधिए पानी प्रियापत होता है मगर भी नहीं पटना संभव नहीं होता है और सुका बार बार पढ़ने का एक करन और अल्नीनों का प्रभाव अल्नीनों क्या है अल्नीनों परसांत महाशागर से उठने वाली एक जो है लहर है जो ग्रमदारा होती है इसमें और यह पूरो दिशा क्यों बढ़ती है तो यह दाराजिस्त दिशा में जाती है जिस हम बैती है वहाँ पर बारिस नहीं हो पाती है तो वहाँ सुका होता है तो इंडोनेशिया फिलिपिन्स इंग देशों झाल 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 हम झाल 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 यह कुछिन भी बार बार विश्वत दाले के प्रिक्साओं पूंसा जाता है आज के लिए वस इतना ही है झाल